मुझे पूरा यकिन है कि ब्रा सिर्फ सुरुवात है ओ, कच्ची मचली यह तो बहुत गंदा लग रहा है और मेरा वाला तो बहुत अच्छा लग रहा है मैं तो उसे चूमने के लिए भी तयार हूँ मुझे भी वह चाहिए लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जो मुझे मिला है वही खाना पड़ेगा ची, कितना गिनोना आखे, तुम यह कैसे कार पा रही हो मुझे समझ नहीं आ रहा हमें तुम्हें पुरसकार देनी क्या आउ सकता है कमिला अरे यह क्या, मैं अब जलपरी बन गई हूँ वाँ, तुम तो बहुत खुबसुरत लग रही हो धन्यवाद, हाँ मुझे भी यह रूप बहुत पसंद आ रहा है क्या तुम्हारी मचली वास्तम में चादूई है शायद मेरी भी हो ठीक है शारलेट, मैं तुम्हें भी सर्प्राइज दूँगी उपस, ऐसा लग रहा है कि कोई बहुत बढ़ी मचली में बदल गया है बहुत बढ़िया पड़ी कोला, बहुत बढ़िया आरे हाँ, मैं तो इसके सपने काफी दिनों से देख रही थी मेरी मोतर मुझे थोड़ी अजीब सी दिख रही है ओ, मुझे समझ आ गिया, यह चौकलीट का बना हुआ है यह असली कोला से भी बेतर है मुझे पूरा यकिन है कि यह सोडा भी बहुत स्वादिस्ट है थोड़ा मेरे लिए भी डालो ओके हाँ, जरूरी यह लो मेरा कहना है कि हम यह कोला साथ में पीते हैं कोला में चौकलीट का स्वाद वाह, बहुत बढ़िया मैं देख रही हूँ कि तुम लोगों का ध्यान थोड़ा हट गया है अब समय है तुम लोगों को खुश करने का चलो एक छोटी सी बाट कोला कहीं से लीक हो रहा है ओ, एक छेद है तुमने सब कुछ गिरा दिया कमीला माफ करना, मैं ऐसे नहीं करना चाह रही थी मुझे ऐसा लग रही कि यह कैक्टिस है काटा चुप गया मेरे वाले से कोई खत्रा नहीं है क्योंकि यह चौकलेट का बना हुआ है मेरी तो किस्मत ही खराब है निराश होने के लिए बहुत जल्दी है मैं इसे अभी ठीक कर दूँगी यह कैक्टिस मुझे वाइल्ड वेस्ट की याद दिलाता है अगर मैं वहाँ रहती तो निश्चित रूप से एक काव बॉय बन जाती और शारलेट से लड़ती मैं इतनी आसानी से हार नहीं मानूँगा मैं भी कुछ कम नहीं निशाना लग गया फिर से काटा चुप गया तुम सपने कम देखा करो जब मैं कलपना लोक में थी एक अच्छा विचार मेरे दिमाग में आया मैं एक स्ट्रॉ का उप्योग करके कैक्टस का रस पियूँगी काफी अच्छा है क्या तुम्हें किसी अच्छे चीज़ की खुश्बू आ रही है यह पिज़ा है और यह अभी भी गर्म है मैं एक टुकड़ा लूँगी आँ दर्द हो रहा है खेर कोई बात नहीं मैं तुमसे बदला लूँगी शार्लेट तवैसको की एक दो बुन्द और बस तुम मेरे साथ साजा करना चाहोगी मैं तो अपने आपको रोक नहीं पा रही हूँ यह बहुत स्वादिस्ट है और बहुत ज़्यादा तीखा यह सब तुम्हारे लिए है कमीला और इसे छोड़ने के बारे में सोचना भी मत जब तक तुम लोग बातों में लगी हो लड़की हो मुझे लगता है मैं इसे थोड़ा खालू तुम लोगो की इन बातों से मेरी भूग जाग गई है वैसे चॉकलिट पीजा भी कुछ होता है यह अपसोस की बात है कि कमीला इसे नहीं खा पाएगी मैं इसे नहीं लूँगी नहीं ले लो जब हम आपस में बहस कर रहे थे मेरा पीजा कहीं चला गया मुझे समझ नहीं आ रहा है कि वो कहां गए मुझे कुछ अनुमान है पहली, मुझे तुमसे यह उमीद नहीं थी मैंने कुछ नहीं किया है हलाकि इसके लिए बहस करना मुर्ख इतना पूर्ण है एक चॉकलेट का बना हुआ चमच निश्चित रूप से एक असली चमच से बहुत बहतर है कितना अच्छा होगा अगर दोनों चमच खाने लाइक हो नई, मेरा वाला बिल्कुल स्वादिस नहीं है मेरे दाथ, लागबग तूठी गये थे रोना बंद करो शार्लेट अब मैं तुम्हें अच्छा मैसूस करवाती हूँ यह क्या है मेलकशेक, बहुत बढ़िया हम इसे और रंगिन बनाते है मैं भी ऐसा कर सकती हूँ अच्छा यदि तुम्हें कोई आपती नहीं हो तो जैसा है वैसा ही छोड़ दे अच्छा ठीक है लेकिन मेरे पास एक चॉकलेट चमच है अरे नहीं वह पिगल गया है पर यह कॉक्टेल्स चॉकलेट वाला बन गया है बहुत ही ज़्यादा स्वादिस्ट यह तो बहुत अच्छा हो गया पर यह मूचे तुम पर अच्छी नहीं लगती वाँ कंगी शायद यह एक संकेत है कि हमें अपने बालों को ठीक करने की आवशकता है चलो करते है यह ठीक से नहीं हो रहा है मुझे लगता है तुम्हारा कंगी चॉकलेट का बना हुआ है तुम सही कह रही थी यह चॉकलेट का बना हुआ है तुम लोग थोड़ी उप गई हो लड़कियों चलो अब थोड़ा मजा करते हैं उप्स ओह कंगी मेरे बालों में अटक गई है रुको मैं तुम्हारी मदद करती हूँ मैं इसे अभी बाहर निकाल दूँगी शायद थोड़ा और जादू डालने की जर्वत है कंगी निकल गई ये सब पर ध्यान मत दो ये सब हमारी परी कीचाल है अच्छा है थोड़ा कुछ खा लो साधारन जॉइस्टिक और मैं उसके साथ क्या करूँ ऐसा लग रहा है कि मेरे वाले को खाया जा सकता है इसकी महत चॉकलेट की तरह है और इसका स्वाद भी थोड़ा मुझे भी खाने के लिए दो नई इस बार नहीं चिंदा मत करो कमीला सब कुस तुम्हारे हाथों में है मुझे लगता है मुझे समझ आ गया है क्या करना है कितनी बुरी बात है शारलेट मेरे साथ नहीं खेलना चाहती है खेल मुझे खुदी सब कुछ करना होगा तो बाएं चलो या क्या हो रहा है मैं तुम्हें अपने इशारे पर न चाह रही हूँ क्या तुम थोड़ी सावधानी पूर्वक कर सकती हो मुझे तो मज़ा आने लगा है तुम मज़े रोक नहीं सकती चलो इस बटन को दवाती हूँ बहुत मज़ेदार और अब या वाह क्या जटका है और अब या मैं एक योद्धा हूँ लगता है कि ये लियंत्रन से बाहर होने लगा है रुको शारलेट अब इसे खत्म करने का समय है वाह लगता है मेरे हाथ मेरे नियंत्रन में है लगता है अब मैं खत्रे में हूँ वाह शारलेट और एंजी को स्ट्रॉवेरी और चॉकलीट की जोड़ी बहुत पसंद है और इसके लिए हम उन्हें दोश नहीं दे सकते हैं लेकिन उन्हें कुछ और इसमें जोड़ने का मन है उपस गर्वर हो गया फिर से कोशिश करो कितना भयानक सब चीज पहले की तरह करो ओह एंजी को आखिरकार उस छड़ी का इस्तेमाल करना आ गया लेकिन अभे भी माइक चॉकलेट में धका हुआ और मेरे दिमाग से नहीं निकलता है ओह एक फाउंटेन शानदार और हम चीजों की शुरुआते एक आई बॉल और एक तीखी मिर्ज के साथ शुरू कर रहे हैं एंजी को अपने स्वादी स्ट्रीट को और भी अच्छा बनाने आता है उसने उसके अंदर एक छड़ी गुसाया और यह अच्छा हो गया शार्लेट उतनी खुश नहीं है उसने बहादूरी से अपने मिर्ज के उपर चॉकलेट लगाया और एक चमतकार की उमीद करती है किसे पता कि कब क्या हो सकता है हाला कि इस बार चीजे उतनी बुरी हुई जितना उसने सोचा था उसका मूझ जल रहा है अच्छा है कि वहाँ एंजी थी उसकी मदद के लिए समस्या का सबसे अच्छा हल नहीं था लेकिन तब भी काम कर गया ओ चिप्स बहुत बढ़िया ची मचली शारलेट को दुबारा कुछ अच्छा नहीं मिला है इसे ठीक करने का कुछ तो अच्छा तरीका होगा है ना एंजी क्यो ना तुम पहले जाओ और उस मीठे और नमकिन जोडी को चक कर देखो वाह क्या वह प्रिंगल चॉकलेट में बदल गया आप तो वो और भी बेतर है क्या मचली के साथ भी ऐसा होगा चलो बस कर लो शारलेट और यकीन रखो चमतकार में देखो वास्ता में काम कर गया वो मचली तो भाजार गुना ज़्यादा स्वादिश्ट हो गया एंजी को थोड़ी जलन हो रही है और उसे भी इतने स्वादि स्ट्रीट का आनन लेना है एंजी लगता है कि उसने देखा नहीं कि अब बदल गया है बहुत बुरा ओ यह चोटी चीजे क्या है? कितना प्यारा क्या शारलेट तुम्हीं किसी का श्राप लग गया है? ब्रॉकली के बारे में कुछ भी अच्छा नहीं है जब तक कि एंजी अपने कैंडी पेसिफायर से खेल रही है शारलेट बस वही सोच रही है कि वह कितनी बदकिस्मत है एंजी तो अब सपने देखने लगी है कि वह तो असलियत से बहुत दूर चली गई है वह इसके बारे में कलपना करने लगी है कि वह एक प्रसिद अभिनेतरी है जिसे बहुत सारे उपहार और फूल मिले है और अब असली दुनिया में उसे एक बहुत ही अलग तरह का पौधा दिया गया है लेकिन तब भी उसके पास सकर है जो बुरा नहीं है शारलेट तो अब निरास नहीं है उसे ब्रॉकली मिला है तबी भी ठीक है वह इससे निपट लेगी बहुत प्रभाव साली एंजी कभी ना कभी तो चीजे बदल नहीं वाली थी अच्छा प्याज है दूसरी तरफ शारलेट आखिरकार मुस्कुरा रही है एंजी ने अपना डेश खाया और उसका सुझाव है कि कोई भी इसे कभी न खाये ओ क्या उसके आशु भी चॉकलेट से बनने हैं शारलेट यह सोच रही है कि वह अपने तरबूत से अच्छे चीज कैसे निकालेगी कोई चिंता की बात नहीं है उसके पास इसे काटने का सबसे अच्छा तरीका है अरे किसे पता था कि यह लड़की एक फ्रूट निंजा है यह तो एक खतरनाग प्रतिवा है आखिरकार शारलेट अपनी पहली अच्छी डिश का आनन ले सकती है हम सब जानते हैं कि ताजा रसदार तर्वुच कितना अच्छा होता है और चॉकलिट के साथ तो यह और भी बेतर है बहुत अच्छा अब एंजी कुछ बुरा करने वाली है वो शारलेट को खुस राने नहीं देगी और वो फॉन्टेन को बरबाद करने जा रही है उसमें थोड़ा सा वसावी डाल कर ओ यह तो भयानक है शारलेट का ध्यान अपने पहले अच्छे दोर पर इतना था कि उसने यह देखा ही नहीं कि चुनौती में ध्यान कभी भी नहीं हटाना चाहिए एंजी यह मजेदार था पर बिल्कुल भी अच्छा नहीं एक बहतरन जोड़ी है यह कोका कोला और फ्रेंच फ्राइज हमारे प्रतियोगी थोड़ा सा भी समय बरबाद नहीं करते हैं और तुरंथ अपने फ्राइज को फाउंटेन में घुसा आया यह चौकलेट कैंडी स्टीक में बदल गया बहुत अच्छा तो क्या इसका मतलब है कि सोड़ा भी चौकलेट फ्लेबर का हो गया नहीं एंजी के पास साधरन वाला है लेकिन शार्लेट के पास कुछ बहतर है बहुत सारा कैंडी मैं शर्ट लगाती हूं कि यह कुछ बहुत ही अनोखा होगा बेशक एंजी को भी एक घुट चाहिए उस विशेश चीज की लेकिन उसे अपने लालच का फल भुगतना होगा वह लड़की तो चौकलेट से पूरी तरह से धग गई है आशा है कि दाग ना पड़ जाए चिकन लेकिन बेशकी अकेले बहुत स्वादिस्ट होते हैं पर चौकलेट के साथ मुझे नहीं पता शार्लेट के पास एक बेटर विकल्प है उसे एक बहुत बड़े चमच की जर्वत होगी इसका आनन लेने के लिए स्वादिस्ट चौकलेट और कैंडी इससे और बेटर क्या हो सकता था जितना उसने सोचा था उससे बड़ा चमच है इसके लिए तो उसे एक बड़े सीर की जर्वत होगी अरे यह उसने कैसी किया? कहा जाता है कि जहाचा हुआ रहा यह तो लगता है कि बात सच है एन जी यह करना नहीं चाहती है लेकिन उसे किसी भी तरीके से खाना होगा देखने में तो चिकन और बार्वी क्यों सौस की तरह लगता है पर स्वात जरासा भी करिम नहीं है लेकिन वास्तम में यह बहुत बेतर है काफी आस्चर की बात है लेकिन अच्छा है शारलेट नहीं यह देखा वो हर चीज का हिसा बनना चाहती है और वो चीजे और दिल्चस बनाना चाहती थी जो एक बहुत बड़ी भूल थी एंजी ने तुम्हें उल्लू बनाया हेलो मिस्टर टेडी बिल्कुल सही डिजर्ट हाला कि एक चिकन सैंड्विश तो खाने के लिए बहतर है लेकिन चॉकलेट के बिना प्लीज शारलेट ये ऐसे ही बरदास नहीं करें कि वो कुछ चीजों से छुटकारा पाना चाह रही है है यारा एक बार चॉकलेट में डुबा हुआ यह तो एक अलगी कहानी है अब तो यह एक पेश्टी जैसा जादा लग रहा है अब एक बड़ा सा सुन्दर सा गमी बेर चॉकलेट में डुबाया हुआ इसके तो लोग सपने देखते हैं और यह तो लड़ाई के लायक है और शार्लेट यह लड़ाई जीतने के लिए डटी है आउच शार्लेट तुम यह चोट खाने से बच सकती थी त्याश्वस्त होंगे जन दिन मुबारक हो जैकब एक और साल बड़े हो गये आरे यह तुम्हारे लिए है बहुत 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 बढ़ाई हो दोस्त यह रहा तुम्हारा उपहार वाह इतने सारे उपहार पर इसके अंदर क्या है पैंट्स मेरे पसंद अनुरुप नहीं है रंगिन पैंसिल यह क्या हो रहा है और तिसरे पैकेट में क्या है? ड्राइंग का और सामान जो मुझे मिला है हाँ, जो मुझे नहीं चाहिए था तुम लोगों हो क्या हुआ था यार? अब आओ जैकब, अब केक काटने का समय है हम सब यहाँ खाने के लिए तयार है तुम सब के लिए कोई केक नहीं मेरे पास तुम लोगों के लिए अलग ही सर्प्राइज है हम कहां आ गया है? मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम तीनों को ड्राइंग काफी पसंद है मैं अपने इस थियोरी का परिक्षन करना चाहता हूँ तुम सब अपने उपहार वापस ले लो तुम्हें इन सब की जरुवत होगी हमारी चुनावती के लिए हम आसान शुरुवात करेंगे अब इस केक की ड्राइंग बनाओ जिसकी पेंटिंग सबसे अच्छी होगी वह केक ले जाएगा ओ यह तो मेरा जितना अच्छा है एक एक चीज़ पर ध्यान देना जरूरी है मैं तो यह असानी से बना लूँगी कितने सारे प्यारे रंग है तुम लोग जादा ही सोच रहे हो मैं तो बस इस पर कुछ रंग डाल देती हूँ और फिर उनको मिला दूँगी रुक जाओ समय खत्म हुआ हम सब तयार है मेरा काम सबसे अच्छा है यह एक कठिन विकल्ब है लेकिन मुझे लगता है तुम सही हो सोफिया यह तुभारा है और क्या हम लोगों के लिए कुछ नहीं भूजन का पूरा आनन्द लो सोफिया यह फ्रोस्टिंग तुम पर अच्छा लग रहा है मुझे आसा है कि आप सब तयार हैं अगले दौर के लिए यह अच्छा है क्या आप ऐसा नहीं कहेंगे यह बक्सा अच्छे सामानों से भरा हुआ है शुरू हो जाओ मुझे इस बार जीतना ही है ओ यह तो भ्यानक है हाँ मैं इस उपकरन का उप्योग करूँगी मैं एक हरा फोन पेंट करने जा रही हूँ ओ तुम दोनों का तो सच में बहुत अच्छा है उप्स क्या मैंने ऐसा किया सोफिया मेरी ड्राइंग चिंता मत करो मुझे लगता है कि बस तुम्हारे पेंटिंग को बहतर बनाने के लिए हुआ है सोफिया तुम ऐसा कैसे कर सकती हो या गलत है कृपिया मुझे माफ कर दो दोस्तों या मातरिक दुरगटना थी मेरे पास उस फोन को प्राफ्ट करने का कोई मौका नहीं है मेरा भी तो फिर सोफिया फिर से जीट जाती है कितना आदबुत है रुको यह एक असली फोन नहीं है तुमने मुझे धोखा दिया है तुम्हारे साथ ऐसा ही होना चाहिए था धोखा धड़ी ने तुम्हें कहीं का नहीं रखा मैं देख रहाँ कि तुम लोग इस नाश्टे को मना नहीं कर पाओगे यहां पर मुझे यकीन है कि जिसे सबसे ज़्यादा भूख लगी होगी वो इसे प्राप्त कर लेगा अब काम पर लग जाओ इसकी सुगंद कितनी अच्छी आ रही है मेरा तो ध्यान ही नहीं लग रहा है ड्राइंग पर तुम बस आगे जा सकती हो और चाहो तो हार मान सकती हो फ्रेंच फ्राइज इससे अच्छा और कुछ नहीं अपने काम दिखाओ ओ वाँ यह सब बहुत अलग है और सभी प्रभावशाली भी मुझे लगता है तुम सभी एक चीज जो तुमने बनाया है उसको ले सकती हो बेशक उसके अंदर एक छोटा सा सर्प्राइज चुपा होगा तीखा सा सॉस फ्राइज के लिए एक काफी हिलाया हुआ सोडा और एक बर्गर जिसके अधर तीखी मीर्च शुपी होगी आननलो तुम बहुत अच्छे हो जैकब मैं खुशी खुशी इस बर्गर को खालूंगी रुको मेरा मूँ क्यो चल रहा है अरे नहीं यह यहां क्या कर रहा है मुझे कुछ दो आह यह फ्राइज भी तीखा है मुझे कुछ पीने को चाहिए मैं तो सोडा से भींग गई ए बगवान अब बस भी करो मैं तो हस्ते हस्ते मर जाओंगा सुन्दर बक्सा है ना बस थोड़ी देर इंतजार करो जब तक कि तुम इसे देखना लो कि इसके अंदर क्या है कैंडी का धेर क्या बात है हाँ और सभी मेरे पसंद के मैं इसे यहां रख देता हूँ मैं उस पुरशकार को पाने के लिए कुछ भी करूँगी इतनी जल्दी नहीं हमें इसे और अधिक कठिन बनाने की जरुवत है आई मास्क सभी के लिए अरे यार इससे तो मेरे जितने की संभावना कम हो सकती है किसी ने नहीं कहा कि वो आसान होगा अब शुरू करो लड़कियों और मैं इस भी थोड़ी जपकी ले लेता हूँ मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा है या कौन सा रंग है मैं केवल कल बना कर सकती हूँ कि मेरी पेंटिंग कितनी खराब दिखेगी मुझे भी ऐसा ही लग रहा है या कठीन है तुम्हें पता है क्या मैं आभे भी बहुत आस्वस्त हूँ तुम्हें बस विश्वास रखना पड़ेगा मैं ज़्यादा सो लिया समय समाप्थ हो गया है दोस्तो तुम सब दिखाओ तुमने क्या बनाया है वाह या तो अद्भूत का लाकृती है वाह बहुत बड़ी हैं मैं तो स्थब्ध हूँ सच में मेरा काम भी कम प्रभावशाली नहीं है और ना ही मेरा मैं तो हिल गया हूँ तुम सब इतने प्रतिभाशाली हूँ किसी एक का चैन करना लगबागा समभव है लेकिन मुझे लगता है कि सूजी का सबसे अच्छा है मेरे तो जीब में पानी आ रहा है ठीक है तुम दोनों भी कुछ ले सकती हो क्या हाई बस थोड़ा सा मजाक किसी को नहीं चाहिए ठीक है मतलो मेरे लिए बचेगा मुझे तुम लोगों के लिए एक और उभार मिला है तुम लोगों का इसके बारे में क्या ख्याल है बहुत बढ़िया है ना पर एक बर फिर से यह आसान होने वाला नहीं है तुम सबको अपने मुँ में से पेंट करना होगा क्या तुम मजाक कर रहे हो नहीं बिल्कुल नहीं अब शुरू करो ठीक है मैं इसे समभाल सकती हूँ मैं तो शायद एक ही पेंट करूँ हाँ यह सही है कम ही सही लेकिन अच्छे से करना बेतर है खेर मेरा सबसे अच्छा काम नहीं है तुमारे बात से सहमत हूँ तुम और सोफिया लगबग समान हो लोला का भी उतना बेतर नहीं है लेकिन फिर भी अच्छा है मैं जीत गई आखिरकार और अवी नाम में तुम्हारा मेक ओवर बिल्कुल सही तुम तो एक जोकर की तरह दिख रही हो मुझे लगता है वे दुनों बस तुमसे इर्शा कर रहे हैं नहीं वे नहीं मुझे लगता यह समय है थोड़ा ताजा होने का इन रिंग्स के बारे में क्या ख्याल है मेरा सुझावे कहम इसे थोड़ा आसान बनाते हैं और हर कोई अपनी बोतल खुद पेंट करेगा अच्छी सोथ सोफिया यह अच्छे से हो रहा है और मेरा भी आप तुम्हारे पास बहुत ही कम सेकेंड बचे हैं और आप खतम तुम बॉस हो हम लोगों का हो गया और हमारे चितर एक दम बढ़िया है क्या तुम इस प्राइट, कोक और फैंटा के बिच कुछ चुनाव कर सकते हो यह सब बहुत अच्छे है मैं कहता हूँ तुम में से प्रतेग ने अपनी पसंद की बोतल प्राप्त की है मैंने कहा था ना यह अच्छे से काम करेगा क्या उन्हें बास्ता में कोई शक नहीं हुआ कि मैंने उनके लिए एक और कार्बोनेटिड मजाग त्यार किया है इस तरह से मिलाना अच्छा परिनाम देगा एक और कूका कोलन नहीं पैंटा का फवारा अरे नहीं वो हमारे साथ ऐसा क्यों कर रहा है जैकब क्या तुमें लगता है यह मज़ेदार है अरे यार यह तो बहुत मज़ेदार था मुझे नहीं लगता कि हम तुमसे सामत हो सकते हैं यह लो अरे दोस्तों या क्या यह सिर्फ एक मज़ाग था